पंद्रह नवंबर सन 1875 जार्खन के उली हातूं की धर्ती पर अंग्रेजों के विरुद्ध उल्गुलान क्रांती का बिगुल फूखने वाले बिर्सा मुंडा का जन्व हुआ था जन्मानस में धर्ती आवा के रूप में विराजबान भगवान बिर्सा मुंडा ने अलपायू में ही ब्रिटिश अपनिवेशिक सत्ता के खलाफ जिस करांती का आघास किया उसकी धमक आज भी सुनाई पड़ती है आने वाली पीडियों के लिए इन स्मृतियों को संजोना आवश्चक है यह संकल्प लिया मानिनिये प्रधान मंत्री नरेंदर बोधी ने कि अप्षायद कोई आधिवासी जीला ऐसा नहीं होगा कि 1857 से लेकर कि अप आज़ादी आने तक आधिवासियों ने जंग न की हो बलिदान न दिया आजादी क्या होती है गुलामी के खिलाब जंग क्या होता है उन्होंने अपने बलिदान से बता दिया था लेकिन हमाने आने वाली पीडियों को इस इतिहास से उतना परिचे नहीं उनके पूरे इतिहास को समावेट करते हुए अलग-अलग राज्यों में मिजियम बनाने की दिशा में सरकार काम करेगी ताकि आने वाली फीडियों को हमारे देश के लिए मरमिटने में आदिवासी कितने आगे थे उसका लाद मिलेगा पुरधान मंत्री जी के इसी संकल्प का परिणाम है कि भगवान विर्सा मुंडा की जयंती 15 नवंबर को हज साल जनजातिये गौरब दिवस के रूप में मनाने का एतिहासिक फैसला लिया गया है हमारे जनजातिये स्वतंतरता सैनानियों के शौर्य, त्याद और बलिदान को कृतक गिर्नाष्ट कभी भूल नहीं सकता आजादी के अमरित महुत्सों में इस दिवस की घोष्णा ऐसे इस तभी आजादी के पुरोधाओं का सम्मान है हमारे आदिवासी समुदायों की विशिष्ट जीवनशैली के लिए ये विशेश दिन एक पर्व के रूप में मनाया जाएगा ये दिवस गौरवशाली जनजातिय संस्कृती और राश्ट निर्वान में उनके योगदान का उत्सव होगा जिस तरह हम गांधी जयंती और सरदार पटेल जयंती मनाते हैं वैसे ही 15 नवंबर को हर साल भगवान पिर्शा मुंडा की जयंती मनाई जाएगी इस वर्ष जनजातिय स्वाधीनता सैनानियों के योगदान को याद करने के उदेश से 15 से 22 नवंबर तक देश भर में समारोह आयोजित किये जा रही हैं मोधी सरकार के अथक प्रयासों से देश भर में दस जनजातिय स्वतंदरता सैनानी संग्रालियों की स्थापना की जा रही है जारकन, 36 गड, मध्रप्रदेश, गुजरात, आंधुरप्रदेश, केरल, तेलंगाना, मिजुरम, मनिपूर और गुवा में राज्य सरकारों के सहयोग से तयार किये जा रही है देश का पहला संग्राले भगवान बिर्सा मुंडा स्मृति उद्ध्यान सह स्वतंदरता सैनानी संग्राले अब राची में बनकर तयार हो चुका है 30 एकड में फैले इस संग्राले का निर्बान राची के उसी जेल पर इसर्मे किया गया है जहां भगवान बिर्सा मुंडा ने स्वतंदरता संग्रश के पत पर अपना सर्वोच पलिदान दिया था संग्राले के मुख्य द्वार से प्रिवेश करते ही उसके पहले प्रांगण में जार्खन के जनजातिय समुदायों की कला, संस्कृती, जीवनशैली, पियोहार एवं हाट बाजारों को खुपसूर्थी से दर्शाया गया है संग्राले परिसर के बाहर भगवान बिर्सा मुंडा की 25 फीट उची भव्य प्रितमा स्थापित की गई है इसे पूरे परिसर में लेजर और लाइट शो एवं चित्रपट के मार्धियम से जनजातिय क्रांथी एवं जार्खन के वीर स्वतंद्रता सैनानियों के जीवनी एवं संगहर्षों को प्रदर्शित किया गया है आज प्रधानबंत्री श्री नरिंद्र मोधी राजी के भगवान विर्सा मुंडा स्मर्थी उद्यान सहस्वतंद्रता सैनानी संगहर्षों को समर्पित कर रही है ये संख्राले जनजातिय सांस्कृतिक विरासत, स्वतंदरता संग्राम में जनजातिय सेनानियों के योगदान और उनके अप्रतिम शौरे से जन जन को रूबरू कराएगा, उन्हें प्रेर ना दीगा।